जिले से आठ सौ एक किसान गन्ना बेचने के बाद गायब हो गए। गन्ना समिति को करना है किसानों को भुगतान। तो गायब किसानों को तकरीबन इक्यावन दशमलव पांच नौ लाख का भुगतान करना है। तो गन्ना बेचने के बाद ये किसान गायब हो गए हैं। saharanpur से ये बड़ी खबर आपको बता दें, और जिनको अब खोजा जा रहा है उनको भुगतान भी करना है, लेकिन आठ सौ एक किसान जो है वो जिले से गायब बताए जा रहे हैं। तो गन्ना समिति को करना है किसानों को भुगतान और तकरीबन इक्यावन दशमलव पांच नौ लाख का भुगतान करना है।
हमारे जनपद में पांच सहकारी समितियां हैं, जिनके आठ सौ एक किसान ऐसे हैं जिनका लगभग अड़तालीस लाख रुपया अभी पेंडिंग हमारे हमारे पास पड़ा हुआ है। और हमारे सारे सुपरवाइजर को उसकी सूची दे दी गई है। जो हमारा फील्ड स्टाफ होता है वो जाके किसान से संपर्क कर रहा है और किसान अपना पैसा लेने के लिए आ रहा है। गलत खाते की वजह से उसका पेमेंट सही खाते में न पहुंचने के कारण हमारे पास समिति में उसका कुछ पैसा बकाया पड़ा रहता है, तो उन्हीं लोगों को ढूंढा जा रहा है। वो लोग मिल भी रहे हैं, आ रहे हैं और उनका पेमेंट कराया जा रहा है।
हमारे सहयोगी अधिक जानकारी के लिए इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। सोहेल, ये आठ सौ एक किसान जो है वो गन्ना बेचने के बाद कहां गायब हो गए हैं और क्या कुछ ये पूरा मामला है?
देखिए, मैं आपको बता दूं, ये saharanpur के गन्ना विभाग का जो है चीनी मिलों पर कुछ किसानों का बकाया चल रहा था। छह हज़ार तीन सौ किसान लगभग थे और उनका तिरसठ करोड़ रुपया बकाया चल रहा था, जिसमें जो है गन्ना विभाग ने कोशिश की, कुछ लोगों को ढूंढा और उनका जो है बकाया जो है लौटाया भी गया। बाकी का जो है आठ सौ एक किसान है जिनका अनपेड अकाउंट में ये पैसा है, उनसठ लाख रुपए लगभग बैठ रहा है। लेकिन ये आठ सौ एक किसान saharanpur के अलग अलग गांवों से हैं, जिन्हें ढूंढने पर भी गन्ना विभाग ढूंढ नहीं पा रहा है। अभी पर्यवेक्षकों को जो है ये आदेश दिया गया है कि आठ सौ एक किसानों को ढूंढ के निकाला जाए, जिससे कि उनका जो बकाया रकम है उन तक पहुंचाई जा सके। मैं आपको बताना चाहूंगा कि लगातार इसी तरह की शिकायतें हर पिराई सत्र में आती हैं। दो हज़ार तेईस और चौबीस पिराई सत्र में भी ये प्रॉब्लम सामने आई। इसमें जो लिखने वाले बाबू हैं उनकी कमी सामने आती है, जिसमें वो सही से कॉन्टैक्ट नंबर और सही एड्रेस और नाम नहीं नोट कर पाते, जिसके कारण जो है गन्ना विभाग को समय समय पर ये परेशानियों का सामना करना पड़ता है। जी।
बिल्कुल, बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ।